Hi, welcome to BullInvest. इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे एक beginner ट्रेडिंग करके कंसिस्टेंट पैसे बना सकता है। एंड मैं कोई हवा में बात नहीं करने वाला, मैं आपको एक लाइव ट्रेड करके छोटी सी प्रॉफिट बुक करके एंड फिर कैलकुलेशन के साथ बताऊंगा कि कैसे आप 5000 से स्टार्ट कर सकते हो एंड 8 लाख रुपए तक अर्न कर सकते हो, वो भी सिर्फ एक साल के अंदर एंड बहुत ईजिली बिना रिस्क लिए। लेकिन यार उसके लिए आपको वीडियो पूरी एंड तक देखनी पड़ेगी, अगर आप स्किप करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा एंड आप मार्केट में जाकर वही गलतियां करोगे जिसके बारे में मैं अभी बताने वाला हूँ इस वीडियो में। 5 टू 7 मिनट्स आप दे सकते हो एंड I promise you कि मैं आपके टाइम को वेस्ट नहीं जाने दूंगा। एंड एक और बात, अगर आप beginner हो तो BullInvest यानी ये चैनल Sharemarket से रिलेटेड है एंड बहुत सारे useful videos and playlist available हैं यहाँ पर। जैसे मैं आपको कुछ प्लेलिस्ट के नाम बता देता हूँ, basics of share market, options trading beginner to advance level, pre market videos जिसमें हर दिन आपको प्री मार्केट वीडियोस मिलते हैं, एंड लाइव ट्रेडिंग एनालिसिस जिसमें मैं लाइव ट्रेड शेयर करता हूँ। सो उससे आपको बहुत कुछ आइडिया हो जाएगा। आप सारे प्लेलिस्ट एक बार चेकआउट कर लेना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। सो बिना टाइम वेस्ट किए मेन टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। सो मैं अभी groww app को ओपन कर रहा हूँ एंड अभी मार्केट लाइव है यानी खुला हुआ है। सो यहाँ पर अभी हम एक ट्रेड लेने वाले हैं। मार्केट अभी देखो बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है सडनली, निफ्टी 50 100 से 150 पॉइंट नीचे आ चुका है। सो मैंने यहाँ पर एक ट्रेड बाई कर लिया है एंड groww app के ऊपर मेरे पास 3000 रुपये पड़े हुए थे, जो कि मैक्सिमम beginners उतने अमाउंट से अपना ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट करते हैं। सो ये काफ़ी अच्छा रहेगा कि आप अपने आप से रिलेट कर पाओगे। मैंने यहाँ पर ट्रेड ले लिया है एंड आरएसआई का मैंने यूज़ किया है यहाँ पर इस ट्रेड में। अगर आपको आरएसआई के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता है तो बहुत यूज़फुल चीज़ है, मैंने डिटेल पर वीडियो बनाई हुई है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप ज़रूर से चेकआउट कर लेना। मैंने एक ट्रेड लिया है 22 सितंबर 17,850 का कॉल बाय किया है, 55.95 के प्राइस पे मैंने बाई किया है। एक ही लॉट बाई किया है, पचास रुपये, अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास का बनता है। थोड़ी देर वेट करेंगे, बहुत ज़्यादा मेरा टारगेट भी नहीं है, छोटा सा टारगेट है। थोड़ी देर वेट करते हैं, फिर देखते हैं कितना प्रॉफिट मैं बना पाता हूँ। तीन साढ़े तीन सौ रुपये भी निकल जाएंगे तो मैं निकाल लूँगा, क्योंकि उतना ही मैंने टारगेट रखा है। सो मैं आपको प्रॉपर एग्जांपल दे पाऊँ। सो वेट करते हैं अभी थोड़ी देर। सो मैंने वापस से स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन किया है, अभी आप टाइम देख लो 1:55 हो रहा है एंड मैं निफ्टी 50 के ग्राफ को मैं खोल रहा हूँ, तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो मार्केट बहुत ऊपर जा चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊँ, मैंने पोजीशन अपनी यहाँ आसपास बनाई थी एंड मैंने एग्जिट कहाँ किया, ये अपसाइड जो मूवमेंट आपको दिख रहा है फर्स्ट वाला, एट द टॉप भी नहीं किया था मैंने, बस बीच में ही अपना टारगेट लगा दिया था। तो जैसे ही वहाँ तक पहुँचा खुद ब खुद ऑर्डर प्लेस हो गया एंड मेरा प्रॉफिट बुक हो गया। सो मैं आपको डैशबोर्ड भी दिखाने वाला हूँ कितने का प्रॉफिट बुक हुआ है।
अगर आपको आरएसआई के बारे में थोड़ी भी नॉलेज है तो आपको भी पता है यहाँ पर मैं ईज़िली और प्रॉफिट बना सकता था, बट ये एक एग्जांपल के लिए है तो मैं यहाँ पर इसको एग्जिट कर दिया था मैंने। डैशबोर्ड अगर आप देखोगे 352 का प्रॉफिट बना है, जो कि इनफ है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो समझाने के लिए। बेसिकली मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आप पर डे मार्केट से सिर्फ दो परसेंट भी निकालते हो प्रॉफिट तो आप कितना ज़्यादा अर्न कर सकते हो। यानी एक सौ रुपये से अगर सिर्फ दो रुपये भी आप बनाते हो तो कितना ज़्यादा प्रॉफिट आप बना सकते हो। उसके लिए मैंने यहाँ पर डेली कंपाउंड इंटरेस्ट का वेबसाइट ओपन किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो, रुपी चूज़ कर लो, अगर आप डॉलर में करते हो, यूरो में करते हो तो आप उसको भी चूज़ कर सकते हो। सिंपली यहाँ पर सिंपल सा इंटरफेस है, प्रिंसिपल अमाउंट लिख देना है, आपको इंटरेस्ट रेट लिख देना है। एंड मैं आपको पहले एक एग्जांपल के साथ समझा देता हूँ। प्रिंसिपल अमाउंट अभी हम यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ लेते हैं, ठीक है। इंटरेस्ट रेट यहाँ पर हम टेन परसेंट लेते हैं डेली का। एक्चुअली टेन परसेंट नहीं लेने वाले, बट एक एग्जाम्पल के लिए टेन परसेंट मैंने यहाँ पर लिया। और टोटल हम फाइव डेज़ के लिए इसको कैलकुलेट करके देखते हैं कितना आता है आंसर, कैसे ये चीज़ वर्क करती है। सिंपली आपको कैलकुलेट पर क्लिक कर देना है एंड आप देख सकते हो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट वैल्यू अभी हंड्रेड एंड सिक्सटी वन रुपीज़ हो चुकी है। हंड्रेड हमारा प्रिंसिपल अमाउंट था एंड टोटल इंटरेस्ट हमने अर्न किया सिक्सटी वन रुपीज़। तो आप देख सकते हो टेन परसेंट का इंटरेस्ट रेट था। कैसे काम किया ये मैं आपको समझा देता हूँ। पहले दिन हमने एक सौ रुपये लगाए, दस परसेंट दस रुपये होता है तो एक सौ दस रुपये हमें मिल गया। दूसरे दिन हमने री INVEST किया तो एक सौ दस का दस परसेंट ग्यारह रुपये के आसपास होता है तो एक सौ इक्कीस रुपये हो गया। वापस से हमने री INVEST किया तो उसका दस परसेंट बारह पॉइंट दस रुपये होता है, सो एक सौ तैंतीस पॉइंट दस हो गया। ऐसे करते करते एट द एंड हमारे पास हंड्रेड एंड सिक्सटी वन रुपीज़ बचता है। एंड एक चीज़ मैं आपको रिमाइंड दिला देता हूँ कि हमने जो प्रॉफिट बनाया लाइव जो आपने देखा था, अट्ठाईस सौ रुपये यूज़ किया था एंड तीन सौ बावन रुपये के आसपास बने थे, तो आप मान सकते हो ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट रेट एक दिन का हमने इतना अर्न किया था। तो यहाँ पर हम प्रिंसिपल अमाउंट फाइव थाउजेंड ले रहे हैं एंड इंटरेस्ट रेट को हम यहाँ पर टू रखेंगे। कितने साल के लिए? एक साल के लिए। एंड मैं आपको फिर याद दिला दूँ, हमने सिर्फ बारह परसेंट अर्न किया था एंड वो बहुत कम था। हम चाहते तो डबल भी अर्न कर सकते थे। अगर आप भी कभी Options trading करते हो तो आपको पता होगा एक दिन में फिफ्टी परसेंट हंड्रेड परसेंट तक रिटर्न होता है, किसी दिन लॉस भी हो सकता है, तो ये चीज़ ठीक है। मगर हमने सिर्फ दो परसेंट का रिटर्न यहाँ पर समझा है। अगर आप एक सौ रुपये लगा रहे हो तो सिर्फ दो रुपये आप अर्न कर रहे हो, तो ये बहुत ही कम है। लेकिन अगर आप कम प्रॉफिट लेके निकलते हो, Consistent profit लेके निकलते हो, तो इसका रिजल्ट क्या होगा ये मैं आपको कैलकुलेट करके बताना चाहता हूँ। यहाँ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर हमने इंक्लूड वीकेंड्स को अभी नो करना है क्योंकि हम छुट्टियों के दिन को नहीं गिन रहे हैं। जैसे आप इसको नो कर देते हो यानी अब छुट्टियों के दिन नहीं गिने जा रहे। उसके बाद हम इसको कैलकुलेट करके देखते हैं। जैसे आप कैलकुलेट पर क्लिक करते हो यहाँ पर आपके सामने में रिजल्ट आ जाता है। इन्वेस्टमेंट वैल्यू अभी हमारे पास eight lakh seventy eight thousand two hundred and forty three rupees है, लेकिन हमने जो इंटरेस्ट अर्न किया है वो है एट लाख सेवेंटी थ्री थाउजेंड। क्योंकि फाइव थाउजेंड हमारा प्रिंसिपल अमाउंट था तो वो यहाँ पर अर्निंग में शो नहीं कर रहा है।
अगर आप देखोगे 365 डेज़ में सिर्फ 261 डेज़ हमने ट्रेड लिया है, सिर्फ दो परसेंट का रिटर्न अर्न किया है एंड इनिशियल बैलेंस हमारा फाइव थाउजेंड रुपीज़ था। ऐसा पॉसिबल भी है कि हमें बहुत सारे दिन 50 परसेंट, हंड्रेड परसेंट तक का रिटर्न मिले, लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी है कि हमें लॉस भी बन सकता है। लेकिन हमें कंसिस्टेंट रहने के लिए थोड़ा ख्याल रखना होगा, समझना होगा कि अगर आप सिर्फ दो परसेंट तक का भी रिटर्न हर दिन अर्न करते हो तो आप बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा पैसा अर्न करने वाले हो। क्योंकि जब भी हम लालच करते हैं तभी हमें लॉस होता है। क्योंकि जब मैं beginner था मैंने भी ये चीज़ समझा है। अगर आप अभी beginner हो तो आपको भी पता है कि आप लॉस कब बनाते हो, जब आप ज़्यादा लालच करते हो। अगर आप लॉस में हो तो उसे लॉस को बुक कर लो, ये मत सोचो कि मार्केट पलटेगा एंड मैं प्रॉफिट में बुक करूँगा। अगर आप लॉस में हो तो लॉस को बुक करो। आप चाहो तो ब्रेकआउट देख सकते हो कैसे कैसे पैसे कन्वर्ट हुए हैं, पर आप मंथ के हिसाब से देख सकते हो, ईयरली भी देख सकते हो। एंड मैं आपको बता दूं, अगर आप ट्रेडिंग के थ्रू चाहते हो एक महीने या दो महीने के अंदर बहुत ज़्यादा पैसे अर्न कर लो तो आप ज़रूर से लॉस बनाकर ही मार्केट से जाओगे। इसलिए आपको यहाँ पर ध्यान देना है, प्रोसेस पर आपको सीखना है, कंसिस्टेंट रहना है, लॉसेस को बड़े लॉसेस में कन्वर्ट नहीं होने देना। उसके लिए आप स्टॉप लॉस का यूज़ कर सकते हो, आर एस I use करो। अगर ये सारी चीज़ें पता नहीं है तो क्या कर रहे हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि इस चैनल पर मैंने पहले से ये सारे वीडियोस अपलोड करके रख दिए हैं एंड आने वाले टाइम में और भी यूज़फुल वीडियोस आने वाले हैं। एंड अगर आप beginner हो तो हर दिन प्री मार्केट वीडियोस आता ही है आपके हेल्प के लिए, सो डू सब्सक्राइब. आज इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a good day.